नमस्कार मित्रों, ए लेक्चर्ज की सिरीज में रतेवर्ष के विध्यारतियों के लिए विशे एडवांस कम्यूकेशन सिस्टम में आज हम मल्टिपल चोईस क्यूशन्स वस्तुनिष्ट प्रस्थनोत्तर की बात करेंगे। आज हम पल्स मोडूलेशन यूनिट के कुछ महत्पूर्ण प्रस्थन हल करेंगे जिसमें फर्स्थ क्यूशन है सैंप्लिंग थ्योरम इस यूज फॉर कनवर्टिंग तो सैंप्लिंग थ्योरम कंट्यूनिश टाइम सिग्नल को डिस्क्रीट में कनवर्ट करता है ट्रांस्मिस सी कंट्यूनिश टाइम सिग्नल टू डिस्क्रीट एंड वाइस वर्षा नेक्स्ट क्यूशन है इस सिग्नल केन भी रिकवर्ट फ्रॉम इट्स सैंपल यूजिंग रिसीविंग साइड पर ट्रांस्मिटेट जो सिग्नल था उससे ओरिजनल सिग्नल वापस रिकवर करना है तो उसके लिए क्या यूज मिलेते हैं तो आंसर आएगा लोटार्ष फिल्टर यह शेंट्स क्यूशन दस सेंपुलिंग प्रॉसेस में कौन-कौन से मैथड चलिंट से से चांप में लेते हैं तो पहले शेंप्लिंग की जाती है फिर इसके बाद होल्ड किया जाता है उस सि the process in with the top of each pulse in the output samples returns the shape of the analog segment is called edge यानि कि after sampling जो signal की shape आ रही है उसका जो top का level आ रहा है वह है message signal या analog signal को follow कर रहा है तो उसको कहते है natural sampling तो option है A सबसे पहले बात करते है अलाइजिंग होता क्या है तो अलाइजिंग मतलब होता है कि कुछ जब sampling की जाती है तो sampling करने पर कुछ pulses आपस में overlap कर जाती है और उस receiving side पर उनको easily separate नहीं कर सकते हैं और वहाँ पर distortion आ जाता है तो उसे अलाइजिंग करते हैं तो अलाइजिंग को remove करने के लिए सिगनल को sampling से पहले भी filter कर दिया जाता है यानि कि pre filtering किया जाता है और बाद में भी filtering किया जाती है उससे बोलते पोस्ट फिल्ट्रिंग तो आंसर आएगा प्री फिल्ट्रिंग एंड पोस्ट फिल्ट्रिंग तो option है सी कि नेक्स्ट कुश्चन करने से पहले अपने की वेफोर्म देखते हैं इस वेफोर्म में sampling की हुई है और जो sampling की हुई है उन sampling की जो frequency है वह मैसे सिगनल की जो frequency component है उसका जो maximum frequency component है उसके टू टाइम से ज्यादा rate पर sampling की गई है तो सारे के सारे जो samples है वो दूर दूर है तो जब इनको receiving side पे recover करते हैं तो easily low pass filter से उनको recover कर सकते हैं वहाँ पर distortion नहीं होगा second condition में दिखा रखा है जब sampling मैसे signal की जो maximum frequency component है उसके टू टाइम्स पे क्या गवा है यानि कि perfect sampling की वह है तो यहां पर just touch हो रहे हैं ओवर लेप नहीं हो रहे हैं तो इसको भी output पे recover किया जा सकता है message signal को next वाल में sampling frequency two times of message frequency से कम है तो इस condition में samples आपस में overlay हो रहे हैं तो output में जब इनको recover करेंगे तो वहाँ पर distorted signal अपनको मिलेगा तो sampling frequency कहती है कि without distortion signal को easily recover करना है receiving side पे तो sampling जो frequency है उसकी rate must be greater than or equal to twice FM होना चाहिए और FM message signal की जो frequency है और उस message signal में भी ऐसे component जिसकी frequency सबसे ज़्यादा है तो उसका two times या greater than two times होना चाहिए नेक्स्ट अपने एक और formula यहां बता रखा है NQ quantization process के इंदर noise जो आती है that is equal to delta square by 12 आती है और delta क्या है step size है और यह step size amplitude के directly proportional होता है और number of levels है उस levels के inversely proportional होता है signal to noise ratio quantization process के इंदर यह PCM में जो signal to noise ratio आता है that is equal to 3 by 2 L square और L क्या है number of levels तो next अपने question की बात करते हैं तस signal can be reconstructed receiving side पे without distortion original message signal को recover करने के लिए क्या condition होनी चीए rate at या अब आवदा ना क्यूश्ट रेट होना चीए यानि कि option है सी नेक्स्ट अकॉडिंग टू सेंप्लिंग थियोरम तो सेंप्लिंग थियोरम के अकॉडिंग सेंप्लिंग जो frequency है वह मस्ट पी greater than और equal to twice FM होना चीए तो टाइम के सब्सक्राइक में बात करते हैं तो टाइम लेस देन और एक्वल टू बन अपोन टू एफम होना चीए तो आपना option है डी नेक्स्ट विच डिवाइस इज नीडेट फोर रीकंस्ट्रक्शन ओव दा सिगनल सिगनल को रीकंस्ट्रक्ट करना है तो उसके लिए लोग पास फिल्टर के आप सकता होती है और एक्विलाइजर की तो option है c नेक्स्ट है इप पल्स विर्थ मोडूलेटेट सिगनल केन बी जनरेटेड बाई पल्स विर्थ मोडूलेटेड सिगनल अगर जनरेट करना है तो उसमें से क्या यूज में लेते हैं तो मोनेस्टेबल मल्टिवाइबटर कहां में लेते हैं option आएगा b नेक्स्ट है in quantization process the amount of quantization noise is to the number of levels अभी जस्ट फोर्मूले में अपने देखा था कि quantization noise है वह है डेल्टा स्क्वाइर बाई 12 है और डेल्टा स्टेप साइज है और यह किसके एकवल है टू ए यानि कि amplitude डिवाइड वाई एल नंबर ओफ लेवल्स मेंस quantization noise number of levels के इंवर्स प्रपोर्शनल है तो option आगया b डेक्स्ट क्यूर्शन है नौन इडिफोर्म क्वाइजिशन प्रवाइड़ होगे वहां पर इडिऌन कोर्टेशन के रहके नêsक्रीक मांगते हैं ननीक्यों07 अन्यवेल्स इडाय लाएगा एक नेक्स्ट है दा सिक्वेंस ओफ ओप्रेशंस इन विच पीसियम इस डन पल्स कोड मोडुलेशन प्रोसेस को फुल्फिल कराना है यह फोलो करवाना है यह पीसियम सिगनल जनरेट करना है तो उसके लिए कौन-कौन सी स्टेप्स काम में लेते हैं तो पहले सेंप one of the disadvantage of PCM पल्स कोड मोडुलेशन की disadvantage क्या है तो इसकी इसके लिए large bandwidth required होती है तो option है A next comparing is the process of comparing compression और expansion दोनों का काम करता है तो option है C next which type of quantization is most preferable for audio signal for a human ear तो audio signals भी low frequency signals होते हैं और amplitude बहुत ज्यादा नहीं होता है weak signals की category में आते हैं तो answer आएगा B non uniform quantization next है in delta modulation तो delta modulation एक bit per sample transmit करता है और इसकी step size fix होती है तो चार option को देखके A और C options है यानि कि D both A and C are correct तो option D next the demodulator in delta modulation technique is delta modulation से वापस original signal obtain करना है यानि कि demodulation करना है तो demodulation के अंदर integrator काम में लिया जाता है तो option है B next source of noise in delta modulation तो delta modulation के अंदर generally दो तरह की noise प्राप्त होती है एक तो granular noise होती है और एक slope overload noise होती है granular noise का मतलब होता है कि अगर message signal constant रहता है तो granular noise produce होती है message signal sudden increase होता है या slope ज्यादा होती है तो वहाँ पर slope overload condition आती है तो तो option है C granular and slope overload next quantization noise occur in तो generally quantization noise pulse modulation में produce होती है तो option है A next the main advantage of PCM system is PCM system के important advantage क्या है इसमें noise low होती है option C next in a delta modulation system granular noise occur when dark we just बताया था granular noise जब message signal constant रहता है तो उस condition में granular noise produce होती है तो option D है modulating signal remains constant तो सही आंसर है D next the digital modulation scheme in which the step size is not fixed delta modulation के नदर step size fix रहती है लेकिन adaptive delta modulation में step size change हो जाती है तो option सही आंसर है B next codec stands for codec का मतलब क्या होता है तो co से coder और D से decoder तो option है a coder decoder next है the first digital code वाज ता मतलब पहला digital code कौन सा था तो board.code तो option B next in digital transmission signal degradation can be removed using यानि कि digital transmission के अंदर signal का जो degradation होता है signal की strength कम हो जाती है उसको किस तरह से remove किया जा सकता है repetitive repeaters काम मिलेने से signal की degradation remove हो जाती है तो option है c thank you जाती है जाती है तो